बिस्मिल्लाय रह्मान रोहीम, on the demand of Bittuji, यह प्रॉब्लम है, टिकनो मेंटी की, समेशन और समेशम और से चेप्टर से, और यह प्रॉब्लम है, find the sum of series, cos theta minus 1 by 2 cos 2 theta plus 1 by 3 cos 3 theta minus and so on to infinity, यह एक cos series दे रहे है, cos series को हम लोग c से denote करते हैं, क्योंकि हम इस method को यूज़ करेंगे, वो c plus is method होगा, तो इसमें c cos series होती है, जो given है, इसमें angle ap में होने चाहिए, देखना है कि इसके angle है, वो ap में है, theta, 2 theta, 3 theta, और difference जो है, theta का है, यहनी common difference theta है, तो यह ap में इसके angles हैं, तो इसे हम sign series लिखेंगे, जब sign series लिखेंगे, बस cos की जगापर sign करना पड़ेगा, बाकी जो भी angle में है, वैसे रहेगा, जो इसमें multiply हो रहा है, यानि coefficient जो भी होगा भी रहेगा, बस cos की जगापर, यहाँ पर sign लिख दिजएगा, sign 3 theta minus and so on to infinity number of term, जिस method के use करें हैं, वो c plus is method है, तो इसका मतलब यह हुआ, s में हम i से हर एक term में multiply कर देंगे, और इसके corresponding term से add कर देंगे, corresponding term का मतलब first term को first term से add करेंगे, तो यहाँ पर cos series का first term cos theta है, और sin series का first term अब हो जाएगा, i sin theta, क्योंकि i से multiply हो चुका है, क्योंकि is com c में add कर रहे हैं, minus 1 by 2 दोनों में common है, तो 1 by 2 को common लेने के बाद, पहले बाले में cos 2 theta है, यहाँ पर i into sin 2 theta होगा, इसी तरिके से plus 1 by 3 दोनों में common है, तो इस बाले में cos 3 theta, और plus का i sin 3 theta होगा, इसी तरिके number of term जो होगे, वो infinite होगे, minus end zone to infinity, यह Euler formula से इनकी values रखना होगी, यह Euler formula हम लेटानते हैं कि cos theta plus, यहाँ पर अगर z की फार्म लेखें कि cos z plus i sin z is equal to, वो e to the power i z के बराबर होता है, इसको हर एक के लिए apply कर देंगे, पहले बाले bracket के लिए z के जाए theta है, दूसरे बाले के लिए 2, z के जाए 2 theta है, इसी के 3 theta and so on, तो इसी के according जो हम value output करेंगे, तो c plus i s method से इसकी value हो जाएगे, c plus i s is equal to e to the power i theta Euler formula को हम यहाँ पर हर एक जगा पर apply कर रहे है, हर एक term में apply कर रहे है, e to the power i into 2 theta plus 1 by 3 e to the power i into 3 theta plus, यहीं minus होगा, फिर ends on to number of term infinite है, इसको हम इस तरीके से भी लिच सकते है, e to the power i theta minus 1 by 2, इसे e to the power i theta का whole up square क्योंकि bracket open होगा, bracket के अंदर और बाहर की power का multiply हो जाता है, तो वहीं आजाएगा, जो लिखा हुआ है उपर, 1 by 3 e to the power i theta की power 3 कर देंगे, यहीं into करने पर 3 i theta है, जो था वहीं आजाएगा, minus and 1 to infinity, अब हम थोड़ी देर के लिए यहाँ पर e to the power i theta को कुछ माल लेते हैं, x के बराबर माल लेते हैं, तो c plus i is जो हमेरे चल दा था, उसमें हमने इसको x माल लिया, तो x minus 1 by 2, x square हो गया, और यह x का क्यों हो जाएगा, बरना पांथरी x क्यों हो जाएगा, minus and 1 to infinity, यह वह सीरीज है, जिसका सम हम लोग जानते हैं, log of 1 plus x होता है, अब x की value जो है, इसको बापस करना है, क्योंकि हमारा value जो theta में दे रखी तो x की value हमने मानी थी, e to the power i theta, अब यहां से अगर हम real और imaginary part को separate कर दें, तो हम real part और imaginary part निकाल नेंगे, और हमें real part चाहिए c, क्योंकि हमाई series cosine series c, जो real part में है, क्योंकि हम दो complex number इक्कुल होते हैं, उनका real part, real part के क्कुल होता है, imaginary, imaginary के क्कुल होता है, तो अब फोकस रहेगा इसको real part में, और imaginary part में separate करनेगा, तो Euler formula का यहां पर use करें, दोबारा से जो बीछे लग चुके हैं, देख लेंगे cos theta plus i sin theta हो जाएगा, तो यहां पर log के अंदर भी real or image हो गया, क्यों इतना portion जो होगा, वो real part हो गया और imaginary हो गया, यहां पर फिर हम log का जो formula होता है, उसको apply कर देंगे, यानि कुछी complex number का जो logarithm की value जो होती है, वो 1 by 2 log of real part का square plus imaginary part का square plus i into 10 inverse imaginary part upon real part, इस identity को, इस formula को जब apply करेंगे, यहां पर, तो real part x यहां पर यह हो y की जगा पर यह है, तो हमारा जो c plus is method था, उसकी c plus is की value थी वो इतनी के बरावर रजाएगी, यानि 1 by 2 log real part का square, यानि 1 plus cos theta का hola square plus imaginary part means sin theta का square, और plus i into 10 inverse imaginary part upon real part, imaginary part यहां पर sin theta है, real part 1 plus cos theta है, तो हमें अपना c की value find करना, real part से ही मतलब रखेंगे, imaginary value से मतलब नहीं है, देर्फोर हम इसे equate करनेंगे, real part को, क्योंकि हमें c की value find करना है, cosine series थी, equating, equating real parts, real parts from both sides, साइट से real part को collect करेंगे, तो c की value आजाएगी, बन बाई 2 log of 1 plus cos theta का hola square plus sin square theta, और इसका hola square को जब open करेंगे, तो यह value हो जाएगी, 1 का square plus cos square theta plus 2 times 1 into cos theta plus sin square, sin square theta plus cos square theta की value को collect कर लेंगे, और इसकी value हम लोग जानते है, 1 के equal होती है, 1 का square यह लिख दिया, और cos square plus sin theta की value 1 हो जाएगी, और यह 2 cos theta की equal है, तो यहाँ आप लिखा जा सकता है, 1 by 2 log, यह 1 1 2 हो जाएगा, तो 2 plus का 2 cos theta हो जाएगा, इन दोनों मेंसे 2 को हम कामल लेंगे, तो जो cosine series है, answer आ चुका है, अब इसना हत तक चाहें आप इसको solve कर लें, तो c की value अब हमारी आ चुकी है, 1 by 2 चल लाता बहार, और log 2 था और log के अंदर में 2 कामल लिया था, तो 1 plus का यह cos theta के बराबर आ गया, अब यहां से और अगसाओ करना चाहें, इतना answer कहीं पर भी छोड़ा जा सकता है, 1 by 2 log, इसे हम cos की ऐसी value रख दें कि 1 से 1 cancel हो जाए, तो इसकी value 2 cos square theta by 2 minus 1, यह बाली value रखेंगे, इसे 1 से 1 cancel हो जाएगा, अब यहां पर लेख सकते है 1 by 2 log 2, और into में बचाए 2 cos square theta by 2, तो देख रहा है यहां पर, यह 2 का भी square है, और यहां पर cos theta by 2 का भी square है, तो इसे खोला भी square लिख देंगे, और हम यह भी, sorry, यह भी जानते हैं कि log m की power n में क्या होता है, power आगे जाती है into log m हो जाएगा, तो यह power 2 आगया जाएगा, यानि 1 by 2 into 2 log of 2 cos theta by 2 आजाएगा, 2 से 2 कैंसल हो जाएगा, तो यह value log 2 cos theta by 2 हो जाएगी, इससे जादा करना चाहें, तो इस लोग 2 को अलग कर देंगे, और फिर हमारा यह answer आजाएगा completely, यानि लोग 2 और से पहले कहीं पर भी जब C निकाला था, तो वहाँ पर हम कह सकते हैं, हमारा answer आ चुका है, तो कहीं पर भी छोड़ा जा सकता था, यहाँ पर यह log 2 plus तो इससे जादा हम आगे नहीं कर सकते हैं, और यह complete हो चुका है, thank you very much indeed for listening, वाकुर दामाना, अलहम्दुलिल्लाही रब्लालमीन